नमस्कार प्रतिर्थ जी की नीती कथाओं की शरंखला में आज आप जो नीती कथा सुनेंगे उसका शीर्षक है त्याग का यथार्थ मार्ग एक वरद महिला द्वारा गरस्त जीवन त्यागने की अभिलाशा एक बार एक वरद्धा इस्त्री ने एक महात्मा के पास जाकर पूछा यदी उचित हो तो मैं अपनी गरस्ती और कोटुम को त्याग कर अपना शेष जीवन वरंदावन में निवास करना चाहती हूँ मैं अपने कोटुमबिक बंधनों को छोड़ कर और प्रतेक से अपना संबंध तोड़ कर परम रमनियन अगर वरंदावन में वास करना चाहती हूँ क्या यह मेरे लिए उचित रहेगा इस्त्री के साथ एक शिशू भी था जो उसका पौत्र था महत्मा ने उत्तर दिया आप जरा इस शिशू पर ध्यान दें जरा विचार करें इस छोटे शिशू के नित्रों से होकर तुमारी और कौन देख रहा है इस बालक के शरीर में कौन सी शक्ति, कौन सी चेतना तथा कौन सी प्रभूता है जो इसके रोम रोम से तुमारी और देख रही है इस्त्री ने उत्तर दिया यह तो अवश्य इश्वर ही होंगे इस प्यारे छोटे से शिशू के चित्त में लोव या दुष्टता लेश मातर भी नहीं है यह प्यारा शिशू बिलकुल निश्पाप और पवित्र है जब यह रोता है तो इसके रुदन में परमात्मा का स्वर होता है और कुछ नहीं फिर मात्मा ने कहा जब तुम वरिंदावन जाओगी तब तुम्हें भगवान किश्ण की एक मूर्ती में लगन लगानी होगी भगवान की उस प्रतीमा में तुम्हें भगवान को पूजना होगा जिस प्रतिमा कातु में वरंदावन में दर्शन प्राप्त होगा, क्या इस बालक की देह उतनी ही अच्छी नहीं हो सकती है, जितनी किष्ण जी की मूर्थी हो सकती है, वर्धा कुछ चकित हो गई, कुछ विचार और मनन करने के बाद वह इस प्रड़िनाम पर पहुंची, कि बिना किसी समस्या के इस बालक को किष्ण जी का अवतार मान कर मैं उसके शरीर दुवारा भगवान किष्ण की पूजा कर सकती हूँ, क्योंकि इश्वर ही वह है जो उस बालक के नितरों में से देखता है, इश्वर ही वह है जो उस बालक को शक्ती बल देता है, इश्वर ही वह है जो उस बालक के शरीर के प्रतिक रोम में से प्यार करता है यह बालक स्वयम प्रभु का रूप है महात्मा के उपदेश के अनुसार महिला को यह ज्यान हो चुका था कि वह इस बालक को अपना पौत्र नह समझे किसी रीती से अपना संबंदी ना माने बलकि इश्वर समझे और इस प्रकार उसके साथ सारे पारिवारिक और संसारिक संबंद तोर डाले केवल उसके साथ इश्वर तत्व का संबंद बनाए रखे यहां त्याक की यही विदिये त्याक का अर्थ वेराग्य या वानप्रस्त नहीं है त्याग का अर्थ प्रतेक वस्तू को पवित्र बनाना है बालक त्याग का अर्थ बालक या पोत्र के साथ सबी सम्बंधों को तोरना नहीं है बलकि उसे इश्वर समझना है प्रतेक वस्तू में परमात्मा के दर्शन करना ही वेदान्त के अनुसार त्याग है जो कुछ दीखे जगत में सब इश्वर से ढाप, करो चैन इस त्याग से धन लालत से काप वेदान्त आपको सभी संबंधों को त्यागने को कहता है वेदान्त कहता है कि संबंधों को त्याग कर उनमें इश्वर को देखो मित्र को मित्र के रूप में त्याग कर उनमें इश्वर को देखो सम्बंधी को सम्बंधी के रूप में त्याग कर उनमें इश्वर को देखो शत्रु को शत्रु के रूप में त्याग कर उनमें इश्वर को देखो और इन सभी में इश्वर तत्व का अनुभव करो सुआर्थ पूर्ण वेक्तित्व के सभी बंदोनों का त्याग कर दो प्रतेक प्राणी और पदार्थ में इश्वर तत्व का अनुभव करो सब में प्रभू का दर्शन करो इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि त्याग का सही मार यही है कि वस्तुवों, संबंधों को छोड़ देने के बजाए उनमें आसकती अत्वा मोहों का त्याक किया जाए और उन सब में इश्वर के दर्शन किये जाए आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, कमेंट और शेर करें चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दमाएं धन्यवाद